Welcome to abhiti classes. स्वागत है आप सभी का abhiti classes में। ये आपका सबसे सुपर चैनल होगा physical education वालों के लिए। जो भी physical education से जुड़े हुए हैं या फिर physical education में रुचि रखते हैं, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैनल है, बहुत ही उपयोगी चैनल है ये। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और उसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर हर दिन आपको 100 से ज़्यादा प्रश्नों का सीरीज मिलता है, वो भी बिल्कुल फ्री, वो भी बिल्कुल फ्री मिलता है। इसलिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और आज हम लेके आए हैं प्रैक्टिस सेट तीसरा, तीसरा प्रैक्टिस सेट है। इसके पहले प्रैक्टिस सेट करवाया जा चुका है, उसको आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर प्राप्त कर सकते हैं या फिर चैनल में जाकर प्लेलिस्ट से जितने भी वीडियोज इसके पहले जो पढ़ाए जा चुके हैं वो सभी आप प्राप्त कर सकते हैं और देख सकते हैं। चलते हैं आज के जो पहले प्रश्न के ऊपर और पहला प्रश्न देखते हैं प्रैक्टिस तीसरे का कि पहला प्रश्न यहाँ पर कहा जा रहा है कि वॉलीबॉल का पुराना नाम क्या है। वॉलीबॉल का पुराना नाम क्या है, जिसको आप कहते हो the old name of volleyball was mintonette. क्या नाम है? मिंटोनेट जो है वॉलीबॉल का पुराना नाम है, यानी कि वॉलीबॉल को हम मिंटोनेट के नाम से जानते थे। अगला प्रश्न देखते हैं, गति में निकायों पर कार्य करने वाली ताकतों का अध्ययन। गति में स्टडी ऑफ फोर्सेस है ना, that act on bodies in motion is called, उसको हम क्या कहते हैं? जो निकायों पर कार्य करने वाली ताकत है उसी को हम किस नाम से? बायोमैकेनिक्स के नाम से जानते हैं। किस नाम से? बायोमैकेनिक्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, रूलर ड्रॉप परीक्षण का उपयोग व्यक्ति का क्या मापने के लिए किया जाता है? किसका? रूलर ड्रॉप है ना, ruler drop test is used to measure of an individual. किसको हम नापते हैं? उसमें मापन किसका करते हैं? प्रतिक्रिया समय का। किसका करते हैं? कौन सा? रिएक्शन टाइम है ना। रूलर ड्रॉप जो होता है उससे हम रिएक्शन टाइम या फिर प्रतिक्रिया समय का मापन करने में उपयोग करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि कोशिका की खोज किसने की? कोशिका की खोज किसने की? Who discovered cell. तो सेल की खोज किसने किया है ना? तो यहां पर रॉबर्ट हुक आप लगाएंगे। क्या लगाएंगे? रॉबर्ट हुक जो है, रॉबर्ट हुक के द्वारा कोशिका की खोज की गई थी। ठीक है, शुद्ध एंडोमार्फ, अच्छा ये हुआ था ना कि एंडोमार्फ, एक्टोमार्फ, मेसोमार्फ, ये किसके द्वारा है? सेल्डन के द्वारा। किसके द्वारा? सेल्डन के द्वारा जो है तीन भागों में बांटा गया, तो वो एंडोमार्फ, एक्टोमार्फ और मेसोमार्फ। तो इसमें कहा जा रहा है कि शुद्ध एंडोमार्फ पर को स्केल पर किस रूप में व्यक्त किया जाता है, तो है ना, pure endomorph is expressed on scale as, कैसे मापते हैं? तो seven one one, seven one one से हम शुद्ध एंडोमार्फ को है ना, प्योर, प्योर एंडोमार्फ को मापते हैं सेवन वन वन।
आप लगातार समझते रहिए, बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। अगर एक बार नहीं आता है तो आप एक बार वीडियो को रिपीट करके देखेंगे तो पूरा आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से लर्न हो जाएगा, है ना, कोई भी परेशानी नहीं होगी। देखते हैं अगला प्रश्न आपका यहाँ पर है कि अंतर्राष्ट्रीय cricket टेस्ट मैच में एक पारी में 400 रन बनाने वाला अब तक का इकलौता खिलाड़ी कौन सा है? तो इकलौता खिलाड़ी है ना, who is the only one player till now to score 400 runs in a single innings in international cricket test match. तो वो कौन है? वो हैं ब्रायन लारा। कौन है? लारा ऐसे एकमात्र खिलाड़ी हैं जो टेस्ट मैच में एक पारी में 400 रन बनाने वाले अब तक के इकलौते खिलाड़ी हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं कि एक मैराथन दौड़ की लंबाई कितनी होती है। इसको आपको मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूं कि what is the length of a marathon race. Marathon race की जो लंबाई होती है वो कितनी होती है? बयालीस दशमलव एक नौ पाँच, forty two point one nine five, ये आपका किलोमीटर में हुआ। और अगर आप देखते हैं यहाँ पर गज में, है ना, मील और गज में देखेंगे तो क्या 26 मील 385 गज, है ना, 26 मील 385 गज, ये आपका मैराथन दूरी की लंबाई होगी। ठीक है, अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा दिल का दौरा पड़ने के लिए जिम्मेदार हो सकता है, है ना। Which of the following may be responsible for a heart attack. तो हार्ट अटैक कैसे आता है, किस प्रकार से, है ना, क्या कारण होता है? तो उसमें होता है उच्च कोलेस्ट्रॉल स्तर। क्या होगा? हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है ये क्या होता है, हार्ट अटैक का जो है मेन कारण होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है हार्ट अटैक में। ठीक है, अगला प्रश्न कहा जा रहा है यहाँ पर कि महिलाओं के भाला फेंक स्पर्धा में भाले की लंबाई कितनी होती है। इसके पहले वाले मैं वीडियो में बताया हुआ था, वहां पर था क्या, है ना, वहां पर जो है हम वो वजन को देखे थे। इसके पहले वीडियो में क्या देखे थे, वजन देखे थे। और यहाँ पर हम क्या देखेंगे, यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भाले की लंबाई कितनी होती है, है ना, लेंथ बताना है। तो कितनी होती है लेंथ? लेंथ हमारी होती है 2.22 से 2.23 तक। कितनी? 2.22 से 2.23 तक, ठीक है ना। तो 2.2 से 2.3 मीटर तक लंबाई होती है क्या महिलाओं के भाला फेंक, है ना, क्या महिलाओं के जैवलिन थ्रो की। आगे देखते हैं, कहा जा रहा है कि इंटरवल, इंटरवल ट्रेनिंग किसमें वृद्धि करती है? इंटरवल ट्रेनिंग किसमें वृद्धि करती है, यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग इन चैंस इन, है ना, तो वो किसमें वृद्धि करती है? तो हम यही देखते हैं कि यहाँ पर दिया गया है वी ओ टू मैक्स भी दिया है और लैक्टेट थ्रेशोल्ड भी दिया हुआ है। तो ये दोनों जो है इंटरवल ट्रेनिंग में वृद्धि करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि ग्लाइकोजन किससे बना होता है? ग्लाइकोजन इज मेड फ्रॉम, तो ग्लाइकोजन किससे बना होता है? ग्लाइकोजन बना होता है कार्बोहाइड्रेट से। किससे? ग्लाइकोजन जो है कार्बोहाइड्रेट से बना होता है। प्रश्न अगला आई होप कि आप सभी को समझ में आ रहा होगा और, और अभी तक आप चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हर दिन आपको यहाँ पर फ्री में वीडियो मिलने वाला है, वो भी Physical Education का। ठीक है, मनुष्यों में अल्जाइमर, अच्छा, मनुष्यों में अल्जाइमर नामक रोग किसकी कमी से संबंधित है, है ना? तो Alzheimer disease in human associated with the deficiency of किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है एसिटिल कोलिन से। एसिटिल कोलिन से जो है अल्जाइमर नामक रोग, है ना, संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, मेजर ध्यानचंद का जन्म कब हुआ? आप लोग अपना भी अवलोकन करते चले, आप लोग अपना भी टेस्ट लेते चलें कि आप कितने प्रश्नों का सही जवाब दे रहे हैं। मेजर ध्यानचंद का जन्म कब हुआ था? तो ये आपको याद रखना होगा कि Major Dhyanchand was born in, कब पैदा हुए थे? 1905 में। कब? 1905 में मेजर ध्यानचंद, जिसको आप कहते हैं हॉकी के जादूगर, है ना, तो इनका जन्म हुआ था 1905, 1905 में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं कि बास्केटबॉल रिंग का व्यास कितना होता है? What is the diameter of basketball ring? तो कितना होता है? 18 इंच, 18 इंच जो है बास्केटबॉल रिंग का जो व्यास होता है, डायमीटर होता है, वो कितना होता है? 18 इंच। ठीक है, अगला प्रश्न, एकल मुकाबले के दौरान लॉन टेनिस, एकल मुकाबले के दौरान लॉन टेनिस कोर्ट की चौड़ाई कितनी होती है, है ना? जब एकल मुका-, एकल मुकाबला हो, है ना, lawn tennis courts for single play, तो उसकी जो चौड़ाई होगी वो कितनी होगी? 27 फीट, 27 फीट होगी। ठीक है ना, कितनी होगी? 27 फीट होगी। अगला प्रश्न है कि football में इस्तेमाल होने वाले, football में इस्तेमाल होने वाले कॉर्नर फ्लैग की ऊंचाई कितनी होती है? याद रखना है ये क्वेश्चन आपको कि what is the height of a corner flag used in football. तो उनकी जो ऊंचाई होती है वो कितनी होती है? 5 फीट होती है। कितनी? 5 फीट, 5 फीट जो है हाइट होती है किसकी? football में इस्तेमाल होने वाले कॉर्नर फ्लैग की ऊंचाई। ठीक है, अगला है कि जब शरीर, जब शरीर हवा में होता है, जब शरीर हवा में होता है तो निम्नलिखित में से उसका क्या बदलना असंभव है? तो जब शरीर हवा में है, कहां पर है? हवा में है, तो क्या बदलना असंभव कहा जा रहा है, यानी कि क्या नहीं बदलेगा, है ना। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि क्या नहीं बदलेगा, तो इसमें क्या है कि द्रव्यमान जो होता है ना, क्या है? द्रव्यमान, है ना, जो आपका द्रव्यमान होगा ना वो उतना ही रहेगा। ये नहीं कि आप हवा में चले गए तो द्रव्यमान ही घट जाएगा, है ना, द्रव्यमान नहीं घटेगा, द्रव्यमान उतना ही रहेगा, वो नहीं बदलेगा। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के लोगों का शरीर छोटा, मोटा और गोलाकार का, है ना, बहुत पिकनिक टाइप का होता है ना, पिकनिक टाइप का। तो जो पिकनिक टाइप का होता है, बहुत अच्छे होते हैं, मस्तमौले होते हैं, तो जो पिकनिक होता है ना, है ना, तो वो जो है बहुत छोटा, मोटा और गोलाकार का होता है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि which of the following of a body is, है ना, नहीं sorry, which of, uh, which type of people have short fat and round body, short fat and round बॉडी, तो वो पिकनिक टाइप के होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पशु वसा का स्रोत नहीं है? पशु वसा का स्रोत नहीं है। Which of the following is not a source of animal fat. तो एनिमल फैट का कौन सा नहीं है? तो ये जो काजू है ना, काजू आपको एनिमल से नहीं मिलता है, ये तो पेड़ पौधों का है, है ना। जबकि अंडा, दूध, मांस ये सब क्या है? ये सब एनिमल से प्राप्त होते हैं, जबकि काजू नहीं है। अगला प्रश्न है, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? किसको? ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलने की प्रक्रिया, the process of converting glycogen into glucose is called, क्या कहलाती है? इसके पहले, इसके पहले वाले वीडियो में मैं बताया हुआ हूं, आपको याद भी होगा कि ग्लाइकोजेनोलिसिस, है ना, ग्लाइकोजेनोलिसिस जो है ये ग्लाइ-, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलने की प्रक्रिया है। प्रश्न अगला देखते हैं। यहां पर कहा जा रहा है football मैच को शुरू करने के लिए हर टीम में खिलाड़ियों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो हर टीम में जो न्यूनतम संख्या होनी चाहिए football मैच को शुरू करने के लिए वो होगा सेवन। कितना? सेवन होना चाहिए। कितना होना चाहिए? तो सेवन होना चाहिए football मैच को शुरू करने के लिए सेवन होना चाहिए, है ना। अगला कहा जा रहा है कि I O A, I O A was established in, कब स्था-, स्थापना कब की गई थी इसकी? तो स्थापना इसकी की गई थी 1927 में। दोराबजी टाटा उस समय थे, है ना, सर दोराबजी टाटा। 1927 में आई ओ ए की स्थापना की गई थी, ठीक है ना। cricket में नियमों की संख्या कितनी है? cricket में नियमों की संख्या जो रखी गई है तो the number of laws in cricket are, तो वो होगा 42। कितना? 42 रूल्स हैं इसमें, नियम हैं, है ना, लॉ हैं, तो इसमें जो नियमों की संख्या है वो 42 है, 42 है। अगला प्रश्न है, कौन सी ग्रंथि, कौन सी ग्रंथि केवल पुरुषों में पाई जाती है? ऐसी कौन सी ग्रंथि है? Which gland is found only in males. कौन सी ग्रंथि है? वो है वृषण ग्रंथि, जिसको आप टेस्टिस कहते हैं, है ना। टेस्टिस जो है, वृषण ग्रंथि जो है पुरुषों में पाई जाती है। अगला है, महिला भारोत्तोलन स्पर्धा ओलंपिक में कब जोड़ी गई थी, है ना। तो women's weight lifting event was added in Olympics in, कब जोड़ी गई थी? तो 2000, सन 2000 में जो है इसको जोड़ा गया, किसमें? ओलंपिक में इसको जोड़ दिया गया। महिला भारोत्तोलन स्पर्धा ओलंपिक में कब? 2000 में, है ना, सन, सन 2000 में जोड़ दिया गया। अगला प्रश्न देखते हैं। यहां कहा जा रहा है कि पहले सैफ खेल कहां मनाए गए थे, है ना।
Where were first SAF games celebrated? तो ये कहाँ मनाया गया था? यह मनाया गया था कहाँ पर? नेपाल में। कहाँ पर? नेपाल में पहले S A F games federation celebrate किया गया था, है ना। इसको कहाँ पर? नेपाल में, याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी हलचल फ्रंटल तल से सेजिटल अक्ष चारों ओर की जाती है? यानी कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि which of the following movement is done in frontal plane around sagittal axis. तो ये कौन सा होगा? यहाँ पर देखिए, इनमें अगर कहा जाए तो ये एबडक्शन होगा, रेडियल, है ना, रेडियल डिविएशन, डिविएशन होगा और एवर्सन होगा। ये सभी जो है किसमें क्या किया सकते हैं? Frontal plane around sagittal axis, है ना, हलचल। आगे देखते हैं, सौरभ गांगुली का मध्य नाम क्या है? सौरभ गांगुली हम लोग हमेशा जानते हैं ना, Sourav Ganguly, what is the middle name of Sourav Ganguly? तो वो उनका नाम जो मिडिल नाम है सौरभ चंडीदास गांगुली, सौरभ चंडीदास गांगुली। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा विटामिन रक्त के थक्के के दौरान प्रोथ्रोम्बिन के गठन में मदद करता है, है ना? Which vitamin helps in formation of prothrombin during blood clotting? इसमें क्या मदद करता है? तो जो विटामिन के है, क्या विटामिन के, विटामिन के जो है यह मदद करता है गठन में, है ना, रक्त के थक्के के गठन में विटामिन के। आगे देखते हैं, पुरस्कार, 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 धन आदि की उपलब्धि की इच्छा के कारण किस प्रकार की प्रेरणा पैदा होती है, है ना, किस प्रकार की, है ना। तो ये जो है किस प्रकार की होगी? ये होगी बाह्य, क्योंकि ये बाह्य प्रेरणा है, ये लालच दिया जा रहा है या फिर दिखाया जा रहा है, बाहर से आपको प्रेरणा मिलेगा। मोटिवेशन कैसे मिलेगा? बाहर से मोटिवेट होंगे आप इसमें, है ना। आगे देखते हैं, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? यहाँ पर कहा जा रहा है कि एम ऑफ physical education, तो क्या होगा वहां पर? ये होगा कि ओवरऑल डेवलपमेंट, जिसको आप संपूर्ण विकास कहते हैं। क्या कहते हैं? संपूर्ण विकास कहते हैं, ओवरऑल डेवलपमेंट कहते हैं। अगर छात्र क्लास में रुचि नहीं ले रहे हैं तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, है ना? What should a teacher do if students are not taking interest in class? अगर वो इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं तो टीचर को क्या करना चाहिए? Try to make teaching more effective and interesting, यानी कि उसको अधिक प्रभावी और दिलचस्प बनाने की कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, आ रहा होगा समझ में बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को, है ना। आप लोग वीडियो को लाइक भी करते चले और कमेंट करके बताएं कि कैसा लग रहा है वीडियो, लगातार चलाना चाहिए कि नहीं चलाना चाहिए, है ना। अगला प्रश्न है कि मेथानी जॉनसन मोटर शिक्षा परीक्षा में कुल कितने स्टैंड्स हैं? कुल कितने स्टैंड्स हैं? The number of stands in Metheny Johnson motor, है ना, एडुकेबली एबेकेबिलिटी टेस्ट आर कितने वो हैं? तो उसमें चार हैं। कितने? फोर, है ना। मेथानी जॉनसन मोटर शिक्षा में कितने हैं? चार स्टैंड्स हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ कहा जा रहा है कि, कि निम्नलिखित दवा में से कौन सा सीधे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है? कौन सा, है ना, which are the following drug directly affect the central nervous system, है ना, सी एन एस। ये तो कौन सा होगा इसमें? ये जो बी और सी, ये बी और सी दोनों यहाँ पर सही होंगे। कहने का तात्पर्य है कि क्या उपचय स्टेरॉयड और उत्तेजक, है ना, ये एनाबॉलिक और स्टिमुलेंट्स, ये दोनों जो है यहाँ पर सही होंगे। बी और सी दोनों यहाँ पर सही होंगे, तंत्रिका तंत्र को दोनों प्रभावित करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा गति का एक प्रकार है? Which of the following is a type of motion. तो कौन सा है? तो देखिए वो चाहे सिंपल हो चाहे सर्विकल हो, यानी कि सरल हार्मोनिक गति, वक्रीय गति, दोलन गति, ये सभी गति क्या हैं? ये एक मोशन टाइप है, है ना, टाइप ऑफ मोशन है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय इतिहास का सबसे पुराना दौर है, है ना, which of the following is the oldest period of Indian history. तो इंडियन हिस्ट्री की जो सबसे पुरानी है वो वैदिक काल माना जाता है। वैदिक काल को सबसे ओल्डेस्ट पीरियड माना जाता है। अगला प्रश्न है कि ताइक्वांडो में, ताइक्वांडो में खेलने वाली सतह का आकार, है ना, क्या होता है? खेलने वाली सतह का आकार ताइक्वांडो में होता है बारह इंटू बारह, ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व होता है। व्हाट इज द, है ना, size of playing mat in taekwondo, तो वो होता है ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व मीटर। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सी प्रतियोगिताएँ इस संस्थान के बाहर आयोजित किया जाता है? तो संस्थान के बाहर एक्स्ट्रा म्यूलर, है ना, और इंट्रा हो गया इन और एक्स्ट्रा हो गया आउट, है ना। तो जो संस्थान के बाहर यूज किए जाते हैं, which are the competition are held outside in an institution, तो वो एक्स्ट्रा म्यूलर्स होगा, है ना, जो बाहर होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक सामान्य व्यक्ति में कैल्शियम कितनी मात्रा में उपलब्ध होती है? The total amount of calcium in a normal person, तो नॉर्मल पर्सन में कितना होता है? 1250 ग्राम, 1250 ग्राम। ठीक है, अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि साइको एनालिटिकल थ्योरी किसके द्वारा दिया गया है, है ना। Psycho analytical theory was given by किसके द्वारा दिया गया है? तो सिगमंड फ्रायड, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का जो प्रतिपादक हैं वो सिगमंड फ्रायड हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति को कितना नगद पुरस्कार दिया जाता है? तो how much cash prize is awarded to a person who receives Arjun award. तो यहाँ पर उस समय जो है कितना दिया जा रहा था, यहाँ पर दिया जाता है प्रेजेंट टाइम में पैसा बढ़ा दिया गया है जो कि अब 15 लाख हो गया। कितना? 15 लाख रुपए हो चुका है, है ना। आगे देखते हैं, किस वर्ष सर्किट प्रशिक्षण का आविष्कार किया गया था? किस वर्ष सर्किट प्रशिक्षण का आविष्कार किया गया था? तो वो किया गया था 1953 में, जब राजकुमारी अमृता कौर स्कीम चला था ना, कोचिंग स्कीम, तो उसी समय जो है ये भी शुरू किया गया, सर्किट ट्रेनिंग वाज इन्वेंटेड। तो कब खोजा गया इसको? 1953 में, 1953 में।
अगला प्रश्न है, विटामिन सी को अन्य नाम से जाना जाता है। विटामिन सी को अन्य किस नाम से जाना जाता है, उसको आप किस नाम से जानते हैं? एस्कॉर्बिक एसिड। क्या? एस्कॉर्बिक एसिड, है ना। Vitamin C is also known as ascorbic acid, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि पुरुषों की हॉकी स्टिक का वजन क्या है? What is the weight of men's hockey stick? तो कितना होगा? वो है 28 औंस। 28 औंस जो है यह पुरुषों की हॉकी स्टिक का वजन होता है। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यूबीसी की गठन की प्रक्रिया को कहा जाता है, है ना, द प्रोसेस ऑफ, है ना, क्या कहा जाए, जो गठन है WBC, the process of formation of WBC is called, उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम कहते हैं ग्रैनुलोपोइसिस। ग्रैनुलोपोइसिस जो है यह डब्ल्यूबीसी के गठन की प्रक्रिया को कहते हैं, प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन, है ना। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि पुरुषों के लिए ग्रीष्मकालीन, पुरुषों के लिए ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में किस खेल को जोड़ने के लिए यह आवश्यक है कि वह कम से कम कितने देश और कितने महाद्वीप में खेला जाता हो? तो वह कम से कम कितने देश और कितने महाद्वीप में, तो वह 75 देशों और 4 महाद्वीपों में खेला जाता हो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में शामिल होने के लिए। आगे है कि रमेश एक दुर्घटना का शिकार हो गया, इसलिए उसे तुरंत खून की आवश्यकता है। उसका ब्लड ग्रुप ए निगेटिव है। निम्नलिखित रक्त समूह के लोगों में से वह किससे रक्त प्राप्त कर सकता है? उसका जो ब्लड ग्रुप है वह क्या है? निगेटिव है, तो वह प्राप्त किससे कर सकता है? आपको ये पता होना चाहिए कि जो ओ निगेटिव के द्वारा ही उसको ब्लड ग्रुप मिलेगा। किसके द्वारा? जिसका ब्लड ग्रुप ओ निगेटिव होगा उसी से उसको प्राप्त हो सकता है, ठीक है ना। अगला देखते हैं कि किस बीमारी में एक व्यक्ति, किस बीमारी में एक व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। In which disease a person can't be able to see far object clearly, है ना। कब? जब उसको मायोपिया हो जाता है, जब उस व्यक्ति को मायोपिया का शिकार हो जाता है वह व्यक्ति, तो वह दूर की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। अगला प्रश्न है, और धीरे-धीरे हम लोग पहुंच रहे हैं अपने अंतिम प्रश्नों के ऊपर, और वह प्रक्रिया जिसमें हम कुछ नया खोजने के लिए किसी चीज पर बार-बार अध्ययन करते हैं वह क्या कहलाती है? वह क्या कहलाती है? वह कहलाती है अनुसंधान। क्या कहलाती है? अनुसंधान, रिसर्च, है ना। Process in which we study again and again on anything, है ना, something new from it's called research, उसको हम अनुसंधान के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है और आज का जो अंतिम प्रश्न है वो इस प्रकार से है कि निम्नलिखित अनुसंधान विधि में से किसमें शोधकर्ता केवल उपलब्ध तथ्यों या जानकारी का उपयोग करता है। In which the following of research method researcher Only use available facts और इंफॉर्मेशन, तो वो कौन सा होगा? वो होगा विश्लेषणात्मक सिद्धांत और या फिर अनुसंधान, जिसको आप एनालिटिकल रिसर्च कहते हैं, है ना। विश्लेषणात्मक अनुसंधान जो कि जानकारी का उपयोग करता है। तो इस प्रकार से आज का जो प्रैक्टिस सेट था वो यहीं पर पूरा हुआ। और फ्री में प्रैक्टिस सेट प्राप्त करने के लिए आप सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। और हर दिन बिल्कुल नया होगा, हर दिन बिल्कुल अच्छा होगा, हर दिन प्रैक्टिस सेट आपके लिए मिलते रहेंगे। तो आप कमेंट करके बताएं वीडियो कैसे लगा, वीडियो को लाइक भी जरूर कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।